Hello students, welcome to Aspire Academy. मैं Tarique Anwar और बच्चों आज के इस लेक्चर में जो टॉपिक हम कवर करने वाले हैं वो है आपका Properties Of Definite Integrals। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, है ना, आपके बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से और JEE mains IIT point of view से भी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है ये। इससे पहले जो भी डेफिनेट इंटीग्रल में आपने देखा वहाँ पे क्या था, जो लिमिट्स आपको गिवन होता था, है ना, वहाँ से क्या करते थे, सिंपली आप उसको इंटीग्रेट करके और उसका जो लिमिट्स होता था, lower limits and upper limits, उसको पुट करके वहाँ से हम डेफिनेट इंटीग्रल का वैल्यू फाइंड आउट कर लेते थे। बट आज के इस लेक्चर में सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि Properties क्या-क्या है, डेफिनेट इंटीग्रल का जो Properties है, उसके बाद उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस हम लोग लेंगे। तो अब जो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आप लोग वो Properties के बेस्ड होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्या है Properties। तो सबसे पहला प्रॉपर्टी जो है आपका वो बोल रहा है कि अगर कोई भी आपको इंटीग्रल्स गिवन है जिसका आपको लिमिट गिवन है ए टू बी, है ना, और ये एफ एक्स डी एक्स ये इक्वल होगा आपके a to b F, F T and D T के। यानी सिंपल सा बात है कि अगर आपका वेरिएबल अगर चेंज होता है, है ना, क्या हो रहा है यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ एफ एक्स है और यहाँ एफ टी है, लिमिट सेम है आपका, है ना। अगर वेरिएबल अगर चेंज होता है तभी भी दोनों इंटीग्रल का वैल्यू इक्वल होगा, याद रखिएगा। दे-, सिंपल सी बात है, देखिए इसको प्रूव कर लेते हैं। आपका जो ये लेफ्ट हैंड साइड में जो आपको फाइंड करना है ए टू बी, ये एफ एक्स डी एक्स है ना, मान लेते हैं एफ एक्स का कितना हो जाएगा, ये हो जाता है, है ना। इंटीग्रेशन जो स्मॉल एफ एक्स है उसका मान लेते हैं कि ये कैपिटल एफ एक्स हो जाता है, है ना। अपर लिमिट डालेंगे यहाँ, है ना, ये तो हम लोग डेफिनेट इंटीग्रल में जब कुछ प्रॉब्लम लिए थे वहां पर इस तरह से सीखे थे कि किस तरह से हम लोग लिमिट पुट करते हैं, है ना। तो इसका वैल्यू जो हो जाएगा upper limit minus lower limit हो जाएगा। अब आ जाइए इसके लिए जो आपका राइट हैंड साइड में गिवन है क्या है, ए टू बी, और यहाँ जो वेरिएबल है सिर्फ चेंज कर दिया है, क्या कर दिया है, एफ टी डी टी कर दिया है, है ना। तो यहाँ से मान लेते हैं इसका जो इंटीग्रेशन है वो ऐसा एफ टी आ रहा है, ठीक है ना। इसका भी लिमिट क्या है, ए टू बी, तो ये क्या हो जाएगा अभी, फिर अपर लिमिट डालेंगे और माइनस लोअर लिमिट, वही बात है, देख पा रहे हैं ये दोनों क्या है आपका इक्वल है, है ना। तो अगर लिमिट आपका सेम है, है ना, सिर्फ वेरिएबल अगर चेंज कर रहा है तो उसे कोई दिक्कत नहीं है, दोनों जो आपका इंटीग्रल होगा बराबर होगा, जो डेफिनेट इंटीग्रल है। एग्जाम्पल ले लेते हैं एक छोटा सा। सपोज आपके पास जीरो से वन है और ये एक्स स्क्वायर डी एक्स, इसका वैल्यू फाइंड आउट करना है, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, इसका इंटीग्रेशन देखिए एक्स क्यूब बाई थ्री और ये जीरो से वन है ना। अपर लिमिट डालिए यहाँ, तो ये क्या हो जाएगा one by three minus zero यानी वन बाई थ्री हो जाएगा। चलिए अब सेम चीज हम लोग सिर्फ वेरिएबल चेंज कर देते हैं, लिमिट जीरो से वन ही रखते हैं और ये टी स्क्वायर करते हैं और डी टी करते हैं। तो एक चीज देख लीजिए, अभी जो ये लिमिट्स है यहाँ पे आपका, ये सब किसके लिए है, एक्स का है, है ना। जब आपका वेरिएबल एक्स है तो ये जो वैल्यू, जो लिमिट्स का वैल्यू गिवन है वो क्या है, एक्स में होगा। यहाँ पे क्या है, ये जो होगा वो आपका टी के लिए होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ जो वेरिएबल है आपका टी में, सिंपल सी बात है। अब आ जाइए टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन, फिर देखिए ये टी क्यूब बाई थ्री हो जाएगा और ये जीरो से वन, अपर लिमिट डालिए one by three minus lower limit zero हो जाएगा, फिर ये वन बाई थ्री। तो देख पा रहे हैं इसका भी वैल्यू वन बाई थ्री और इसका भी वैल्यू वन बाई थ्री है ना। तो ये बेसिक सा एक प्रॉपर्टी है, ठीक है ना, इजी है, देख लीजिए। चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं क्या है। सेकेंड जो प्रॉपर्टी है कि अगर किसी भी आपको डेफिनेट इंटीग्रल जो गिवन है उसका अगर आप लिमिट चेंज कर देते हैं, है ना, यानी जो अभी लोअर लिमिट है उसको अगर आप अपर कर देते हैं और जो अपर है उसको अगर लोअर कर देते हैं तो वहां पे क्या आ जाता है, सिर्फ माइनस साइन आ जाता है, ठीक है ना। क्या हो जाता है, सिर्फ माइनस साइन हो जाएगा। देख लीजिए यहां से भी देख लेते हैं, ये क्या है आपका A to B F x D x. अभी अभी देखें इसका वैल्यू कितना हुआ, F B minus F A, upper limit minus lower limit, ठीक है। अब आ जाइए यहां से, आप राइट हैंड साइड में देखिए क्या है, ये माइनस बी टू ए और ये आपका एफ एक्स और डी एक्स है, तो ये माइनस। अब देखिए यहाँ बी और ए है तो बी माइनस ए हुआ है, है ना, यहाँ ए और बी है तो क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा F A minus F B, ठीक है। अब आ जाइए माइनस से मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो माइनस से मल्टीप्लाई कर लीजिएगा तो ये आपका एफ बी और माइनस एफ ए, तो देख रहे हैं F B minus F A और ये भी F B minus F A, दोनों बराबर कब हुआ, जब यहाँ पे माइनस साइन था, है ना। तो सिंपल सा एक ये प्रॉपर्टी है आपका कि अगर A to B F x D x है, है ना, तो अगर आप इसका जो लिमिट है उसको अगर चेंज करते हैं बी टू ए तो उसमें माइनस साइन आ जाएगा, ठीक है। इस पर भी एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं। देखिए जैसे मान लेते हैं वन से टू है और यहाँ डी एक्स है, क्या है, सिंपल सा एक एग्जाम्पल लेते हैं, डी एक्स है, डी एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, और इसका जो लिमिट है वन से टू है, तो अपर लिमिट डालिए तो ये टू माइनस वन कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है।
अब एक और काम करते हैं, देखिए यहाँ से अब इसका लिमिट चेंज करते हैं, टू से वन करते हैं, और देखिए यहाँ क्या है, ये डी एक्स है, तो यहाँ से डी एक्स का इंटीग्रेशन फिर एक्स हो जाएगा और टू टू वन, तो देखिए क्या हो जाएगा, अपर लिमिट वन और माइनस टू यानी कितना, माइनस वन, है ना। तो देख, देख पा रहे हैं ये वन है तो ये कितना हो जा रहा है, माइनस वन, ठीक है ना। तो ये सब जो प्रॉपर्टी है जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, है ना, वहाँ पे हम लोग ये सब प्रॉपर्टी यूज करेंगे। कहीं जरूरत पड़ी कि हमको लिमिट चेंज कर देना है, तो जब लिमिट चेंज करेंगे तो वहाँ पर हम लोग ये सब माइंड में रखना है आपको, है ना। ये सब बेसिक प्रॉपर्टीज है, कम प्रॉपर्टी है तो यूज होगा ही इसका, है ना। अब देखिए यहाँ से बोल रहा है कि अगर जीरो से ए, याद रखिएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है आपका, है ना, इस पर बहुत सारा क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं आगे के लेक्चर में, है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना। इसको तो स्टार मार्क कर लीजिए, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। बोल रहा है कि जीरो टू ए, याद रखिएगा लिमिट, है ना, अभी आगे भी आने वाला है, कहीं माइनस ए से ए होगा, जीरो से ए होगा, ये सब याद रखिएगा, ठीक है ना। तो अगर लिमिट जीरो टू ए है, एफ एक्स डी एक्स है, तो ये इक्वल होता है zero to A f a minus x into d x के, ठीक है। अब आइए अब इसको प्रूफ कर लेते हैं क्या होगा। देखिए ये आपका गिवन है zero to a f x और डी एक्स, है ना। मान लेते हैं एफ एक्स का इंटीग्रेशन एफ एक्स हो जाता है और जीरो टू ए, ठीक है। अपर लिमिट डालिए तो ये क्या हो जाएगा, एफ ए और minus f zero, f a minus f zero, ठीक है। अब आइए राइट हैंड साइड में है उसका देखते हैं क्या होता है। ये जीरो टू ए है ना, एफ ये ए माइनस एक्स और ये डी एक्स, ठीक है। अब एक काम करते हैं, ये जो ए माइनस एक्स है इसको आप टी मान लीजिए, ठीक है ना। एक सब्स्टिट्यूशन छोटा सा करेंगे यहाँ पर, put t is equal to a minus x, है ना। अब इसको डिफ्रेंशिएट कर लीजिए यहाँ से, तो d t by d x, a का जीरो और एक्स का कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो यहाँ से जो हो जाएगा कि minus d t is equal to d x, याद रखिएगा ये, ठीक है ना। अभी देखिए जब डेफिनेट इंटीग्रल्स में जब हम लोग प्रॉब्लम्स ले रहे थे, है ना, तो वहाँ पे क्या करते थे, जब हम कोई सब्स्टिट्यूशन करते थे, है ना, जैसे टी मानते थे, तो लिमिट्स को भी क्या कर लेते थे, चेंज कर लेते थे। क्यों कर लेते थे कि अभी जो ये लिमिट्स है ये किसके लिए है, एक्स के लिए, है ना। मगर जब हम सब्स्टिट्यूशन टी दे रहे हैं तो अब जो वैल्यू होना चाहिए वो किसके लिए होना चाहिए, टी के लिए होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, अब हम लिमिट्स यहाँ से चेंज कर लेते हैं। तो देखिए कि जब आपका x का वैल्यू जीरो होगा तो देखिए यहाँ से t का जो वैल्यू होगा वो कितना हो जाएगा, a हो जाएगा, है ना। जब x का वैल्यू आप जीरो रखेंगे तो t का वैल्यू यहाँ से a हो जाएगा, ठीक है ना। जब आपका x का वैल्यू a होता है तो t का वैल्यू कितना हो जाएगा, देखिए x के जगह पर यहाँ a रखिए तो a माइनस ए ये कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब आइए, तो अब जो आपका क्या हुआ देखिए, अभी जो इंटीग्रल्स है आपके पास, है ना, जीरो रखे तो a आया, है ना, जीरो रखे तो a आया और a रखे तो जीरो आया, ठीक है। अब आ जाइए, फिर उसके बाद f, ये आपका t है ना, और dx के जगह पे माइनस डी टी, तो माइनस यहाँ रख लेंगे, ये dt, ठीक है। अब आ जाइए, अब एक काम करते हैं, अभी अभी जो आपका सेकेंड प्रॉपर्टी था क्या था कि अगर हम लोग लिमिट चेंज करते हैं, क्या करते हैं, लिमिट अगर चेंज करते हैं तो माइनस साइन आ जाता है, ठीक है ना। तो अब आ जाइए, चेंज करते हैं, उसका यूज करते हैं। देखिए यहाँ से, अब हम यहाँ से क्या कर रहे हैं, जीरो जो मेरा अपर लिमिट है उसको लोअर बना रहे हैं और जो लोअर है उसको अपर कर रहे हैं, यानी लिमिट आप चेंज कर रहे हैं यहाँ पे, है ना। तो माइनस साइन आएगा, माइनस पहले से है, क्या हो जाएगा वो प्लस हो जाएगा, और ये आपका क्या हो जाएगा एफ टी और डी टी। अब देखिए, अब पहले प्रॉपर्टी पे आइए, क्या था उसमें कि अगर वेरिएबल चेंज करते हैं, लिमिट सेम है, अगर वेरिएबल चेंज करते हैं तभी भी जो लिमिट्स है वो क्या, इंटीग्रल का वैल्यू क्या होगा, वो बराबर ही होता है, है ना। तो देखिए जीरो से A F T D T ये बराबर होगा जीरो से A F x D x के, ऐसा भी बोल सकते हैं, या फिर यहाँ से लिमिट्स डाल दीजिए आप, इसका मान लेते हैं कि ये एफ टी होता है इंटीग्रेशन और जीरो से ए अपर लिमिट डालिए तो ये क्या हो जाएगा, F A minus F zero. तो देख पा रहे हैं इसका भी वैल्यू आपका यहाँ क्या है, F A minus F zero, और ये भी आपका क्या आया, F A minus F zero. तो इस तरह से प्रूफ कर सकते हैं ये सब, ठीक है ना। बहुत बेसिक चीज है, बस आपको याद रखना है इसको, है ना, ये इंपॉर्टेंट है, है ना, कि अगर जीरो से ए, है ना, आपसे प्रूफ नहीं पूछेगा, है ना, यहाँ पर हम प्रूफ बता दे रहे हैं कि कैसे आता है, बट इंपॉर्टेंट ये है कि आपको ये जो इसका जो प्रॉपर्टी है ये याद रखना पड़ेगा आपको, है ना, कि कैसे हम किसी प्रॉपर्टी को अप्लाई करते हैं। अभी देखिए यहाँ पर, है ना, एक तो ये, अभी देखिए यहाँ पर, जैसे यहाँ पर लिमिट क्या हो गया था मेरा, नेगेटिव हो गया, इंटीग्रेशन के आगे क्या आ गया था, माइनस साइन आ गया था।
ये भी एक प्रॉपर्टी यहाँ पर यूज किए, ये कौन सा प्रॉपर्टी था आपका, प्रॉपर्टी नंबर टू। लिमिट को चेंज किए, है ना, लिमिट को चेंज किए तो माइनस आना है, ये आपका प्रॉपर्टी टू था। फिर यहाँ पर अब ये जो है ये जीरो से एफ एक्स डी एक्स के बराबर होगा, ये कौन सा प्रॉपर्टी था, प्रॉपर्टी नंबर वन, है ना, तो वो भी यूज कर सकते थे डायरेक्ट, या चलिए अब यहाँ से मान लिया कि इंटीग्रल ये हुआ, है ना, तो इस तरह से अप्लाई करना है हमको प्रॉपर्टीज को, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, अब इस पर कुछ क्वेश्चन ले लेते हैं, है ना। प्रॉपर्टीज के साथ साथ अगर आप एक दो क्वेश्चन लेते चलते हैं ना तो प्रॉपर्टी आपके माइंड में सेट हो जाएगा, है ना। इसीलिए जो भी प्रॉपर्टीज है उसके साथ साथ हम एक दो क्वेश्चन लेके चले हैं, बाकी जो डिटेल क्वेश्चन है हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में करने वाले हैं। बट क्या है, अभी जो भी प्रॉपर्टीज है उस प्रॉपर्टी पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन हम लोग करेंगे हर प्रॉपर्टी पे, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ से आपको इवेल्युएट करना है जीरो, जीरो से पाई बाई टू है cos square x d x. और एक चीज और ध्या-, यहाँ ध्यान दीजिएगा, क्या है ये जो प्रॉपर्टी, ये दोनों बराबर है, दोनों क्या है, इक्वल है, याद रखिएगा इस बात को, ठीक है। अब आ जाइए, अब इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, है ना, हम लोग क्या करते हैं, नॉर्मली मान लेते हैं कि let I is equal to एक जीरो से पाई बाई टू और ये कॉस स्क्वायर एक्स और ये डी एक्स, है ना, जीरो से पाई बाई टू, जीरो से पाई बाई टू, याद रखिएगा जीरो से ए था ना, अभी क्या था, जीरो टू ए था, वही चीज है, ए के जगह पे आपका पाई बाई टू आ चुका है, है ना। तो देखिए यहाँ अब क्या करता है, अभी देखिए ये जीरो से ए है, है ना, तो क्या करेंगे, ये जो हो जाएगा आप, ये भी आई के ही बराबर होगा। क्या होगा, आई के बराबर। क्यों, इसको आप आई माने हैं तो जब प्रॉपर्टी अभी हम अप्लाई करने वाले तो ये भी आई के ही बराबर होगा। क्यों, क्योंकि दोनों बराबर ही होता है जब प्रॉपर्टी अप्लाई कर देंगे। तो देखिए ये क्या हो जाएगा, जीरो टू, ये आपका पाई बाई टू एंड ये कॉस स्क्वायर, और क्या था property, pi by two minus x और डी एक्स, क्या है ब्रैकेट में लिख दीजिएगा यहाँ पर जो प्रॉपर्टी आप अप्लाई कर रहे हैं जीरो टू ए, ये एफ एक्स डी एक्स है तो ये इक्वल होता है zero to A F A minus x d x के, है ना। क्या करेंगे, जहां एक्स है आपका वहां पर ए माइनस कर लेंगे, अपर लिमिट माइनस कर लेंगे, तो यही zero to pi by two है, तो क्या करेंगे, एक्स के जगह पे pi by two minus x कर लेंगे, ठीक है। अब आ जाइए, इसको आप इक्वेशन वन मान के रखिए, ठीक है ना। अब देखिए यहां से क्या हो जाएगा, ये आपका जीरो से पाई बाई टू है ना, कॉस स्क्वायर है ना, यहाँ pi by two minus x, आपको मालूम है कि कॉस 90 माइनस एक्स जो होता है वो क्या होता है, साइन होता है, है ना। क्या हो जाता है ये साइन एक्स, तो स्क्वायर है तो ये साइन स्क्वायर एक्स हो जाएगा, इसको इक्वेशन टू मान लीजिए, है ना। अब देखिए यहाँ से सिंपली दोनों को क्या कर दीजिए, ऐड कर दीजिए, है ना।
Equation one minus one plus two, minus तो कर नहीं सकते हैं, माइनस कीजिएगा तो आई आई कैंसिल ही हो जाएगा, है ना, तो ऐड ही करेंगे, है ना, ऐसा काम करेंगे जहाँ से रिजल्ट हमको इजीली मिल जाए, ठीक है ना। तो जब ऐड करेंगे तो इधर क्या हो जाएगा आपका, ये two I is equal to ये जीरो से पाई बाई टू, है ना। अब देखिए दोनों पे लिमिट क्या है, पाई बाई टू है। जब हम इसको ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये आपका कॉस स्क्वायर एक्स और plus sine square x d x, है ना। सिंपल सी बात है। सपोज ऐसा है आपके पास कि जीरो से ए और एक्स प्लस इधर साइन एक्स है, है ना, तो आप ऐसा कर सकते हैं जीरो से ए और एक्स डी एक्स और प्लस जीरो से ए, है ना। ये तो बहुत बेसिक चीज़ है, चलिए फिर भी बता दे रहे हैं, ऐसा कर सकते हैं, है ना। अगर ऐसा हो, दोनों का लिमिट अगर सेम है तो इंटीग्रल को हम क्या कर सकते हैं, जब हम इंटीग्रेशन को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं तो फिर वापस ऐसा लिख सकते हैं ना, वही काम यहाँ पे किए हैं और कुछ नहीं, ठीक है। अब देखिए यहाँ से तो जीरो से, यहाँ भी जीरो से पाई बाई टू था और इस पर भी जीरो से पाई बाई टू, एक कॉमन इंटीग्रेशन डाल दिए यहाँ पे, है ना। अब देखिए क्या हो जाएगा, sine square plus cos square कितना हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, यानी आपके पास two I is equal to zero से पाई बाई टू और ये सिर्फ डी एक्स बचने वाला है, है ना। देखिए sine square plus cos square क्या होता है, रिजल्ट वन होता है, और डी एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा आपका एक्स, और ये जीरो से पाई बाई टू। अब आ जाइए two I is equal to upper limit डालिए तो ये pi by two minus lower limit zero, यानी पाई बाई टू, यानी two I is equal to pi by two, है ना। और आप मान के क्या चले हैं, आई, आपको आई फाइंड आउट करना है। तो फाइनली यहाँ से जो आई हो जाएगा ये टू डिवाइड में आ जाएगा, ये कितना हो जाएगा पाई बाई फोर, है ना, जो आपका इंटीग्रल है, है ना, उसका वैल्यू क्या आया पाई बाई फोर। इसी तरीके से आपका जीरो से पाई बाई टू है, तो अगर ये जीरो से पाई बाई टू अगर साइन स्क्वायर एक्स भी होता है ना, तो ये कितना हो जाता पाई बाई फोर। देखिए ना, अप्लाई करने के बाद वही चीज़ आया ना, अगर ये साइन स्क्वायर होता तो प्रॉपर्टी अप्लाई करेंगे तो कॉस स्क्वायर आएगा, है ना। कॉस स्क्वायर आपका चेंज होके साइन स्क्वायर में आ रहा है, है ना। अगर यहाँ सपोज यही क्वेश्चन होता तो ये चेंज होके ऐसा आता, है ना, बस सिंपल सी बात है। तो रिजल्ट इसका पाई बाई फोर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, बहुत आसान है, हाँ, इसका भी रिजल्ट आपको पाई बाई फोर ही आने वाला है, ठीक है। तो चलिए देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा।
जब भी डेफिनेट इंटीग्रल में आपको जब प्रॉपर्टी अप्लाई करना हो तो इसको आई मान के ही बनाएं, है ना। जीरो से पाई बाई टू, ये रूट साइन एक्स, फिर रूट ये आपका sine x plus root cos x d x. चलिए इसको इक्वेशन वन मान लेते हैं, फिर से प्रॉपर्टी अप्लाई करते हैं, है ना। तो क्या हो जाएगा, ये भी आई के ही बराबर होगा। याद रखिएगा कि zero zero to a f x d x जो होता है वो zero to a f a minus x d x के बराबर होता है। दोनों जब बराबर होता है तो जब ये आई है तो ये प्रॉपर्टी अप्लाई करने के बाद भी ये क्या होने वाला है, आई ही होने वाला है, ठीक है ना। अब आ जाइए, तो ये जीरो से पाई बाई टू प्रॉपर्टी जब अप्लाई कीजिएगा तो कैसे कीजिएगा, जहां x है वहां पे ये काम करने वाले हैं, है ना। जहां x है a माइनस एक्स होता है ना, तो जहां x है a माइनस एक्स होता है, कहाँ पे होता है, जहां पे x के जगह पे, है ना। अभी जो पीछे में हम लोग देखे थे कि x है तो x के जगह पे a माइनस एक्स करना है, तो यहाँ a के जगह पे अभी पाई बाई टू है तो ये pi by two minus x हो जाएगा। फिर आ जाइए यहाँ, यहाँ भी आपका ये sine pi by two minus x plus फिर ये आपका cos pi by two minus x और ये डी एक्स, ठीक है। क्या हो जाएगा देखिए, ये जीरो से पाई बाई टू, ये रूट में आपका sine ninety minus x cos होता है तो ये भी कॉस एक्स हो जाएगा और कॉस साइन हो जाता है नाइन्टी माइनस एक्स पे, है ना। Sine ninety minus x cos और cos ninety minus x sine, है ना। देख लीजिए दोनों, दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, है ना। अब क्या करते हैं, यहां से ऐड कर लेते हैं, है ना। अब इक्वेशन वन और टू ऐड कर लेते हैं, देखिए क्या हो जाता है। इक्वेशन वन प्लस टू कीजिए, क्या हो जाएगा, इधर में तो आपका टू आई हो जाएगा, है ना। देखिए दोनों पे लिमिट सेम है तो हम ऐसा करते हैं कि एक कॉमन सा इंटीग्रेशन डाल देते हैं वहां पे। अब इसका आइए, ये दोनों को ऐड करना है। जब ये दोनों ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ से ये आपका root sine x by root sine x plus root cos x, यहाँ root cos x by root cos x plus root sine x, है ना, और ये डी एक्स, ठीक है। अब आ जाइए, तो देखिए यहां से क्या हो जाएगा फिर two I is equal to, ये लिमिट जीरो से पाई बाई टू, एलसीएम ले लीजिए, ये आपका क्या है root sine plus root cos x, है ना। दोनों का, दोनों के डिनोमिनेटर में देखिए क्या है आपका, root sine plus root cos है, तो एलसीएम उसका root sine plus root cos हो जाएगा। जब दोनों सेम है तो ऊपर में भी आपका क्या है, रूट साइन और प्लस रूट कॉस एक्स, है ना, और ये डी एक्स, ये आपका कैंसिल हो जाएगा, ऊपर दिन ऊपर नीचे दोनों सेम है तो, है ना। फिर क्या बचा आपका, देखिए फिर इंटीग्रेशन में डी एक्स ही बचा, है ना, और डी एक्स का इंटीग्रेशन एक्स और ये जीरो से पाई बाई टू, है ना। फिर अपर लिमिट रखेंगे तो ये two I is equal to ये pi by two, therefore I is equal to pi by four, यहाँ से फिर आया पाई बाई फोर, है ना। तो यही है। अब इस तरह का बहुत सारा क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं जिसका अब इतना याद रखिए ये रूट है, है ना। अगर इस पर पावर आपका थ्री बाई टू होता, क्यूब होता, फाइव होता, है ना, इस तरह का जो भी क्वेश्चंस होगा सबका रिजल्ट पाई बाई फोर आने वाला है। तो जो लिस्ट है इसका हम लोग नेक्स्ट लेक्चर जब करेंगे वहाँ पर क्वेश्चंस तो लेंगे यहाँ पे, और एक पूरा आठ दस क्वेश्चंस का एक लिस्ट हम देंगे आपको, सबका रिजल्ट सेम होने वाला है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी आपका क्या है, ठीक है। बोल रहा है ए टू बी, है ना, एफ एक्स और डी एक्स है, तो ये आपका बराबर होगा A to B F A plus B minus x d x के, है ना, जो आपका पीछे जो अभी प्रॉपर्टी पर है बस वही सेम प्रॉपर्टी है, है ना। क्या है, ए के जगह पे जीरो था, बी के जगह पे आपका ए था। अगर आप यहाँ से ए के जगह पे जीरो और बी के जगह पे ए सेट कर दे तो वही तो हो जाएगा ना। ये भी देखिए जीरो टू ए और एफ, ए के जगह पर जीरो और बी के जगह पर ए सेट कर दीजिए, वही प्रॉपर्टी हो जाएगा आपका, है ना। खैर चलिए देख लेते हैं क्या हो जाएगा। देखिए यहाँ जो आपका लेफ्ट हैंड साइड में जो है ए टू बी और ये एफ एक्स डी एक्स, तो ये क्या हो जाएगा आपका F B minus F A, है ना। अब आ जाइए, अब क्या हो जाएगा, ये तो हो गया। अब आर एच एस पे आते हैं, है ना। क्या है वो, A to B F A plus B minus x into d x, है ना, A plus B minus x into d x है। जैसे वहां ए माइनस एक्स को टी मान के प्रूफ किए थे, यहां भी वही काम करने वाले हैं, है ना। आप पुट कर दीजिए t is equal to A plus B minus x, है ना। क्या हो जाएगा यहां से, इसको डिफ्रेंशिएट कर लीजिए, ये d t by d x is equal to यहां से माइनस वन, यानी माइनस इधर मल्टीप्लाई कर ली, minus d t is equal to d x, है ना। अब आइए लिमिट चेंज कर लेते हैं कि देखिए जब यहां से x का वैल्यू जब x का वैल्यू आपका a है, है ना, जब x का वैल्यू आपका a है तो आपका जो t का वैल्यू होगा क्या होगा देख लीजिए, है ना, a plus B minus x है ना, तो a plus B minus x, तो minus a plus a cancel हो जाएगा, तो t का वैल्यू आपका क्या बच जाएगा, b बच जाएगा, है ना। उसके बाद जब x का वैल्यू b होगा तो t का वैल्यू देखिए क्या हो जाएगा, a plus B minus B, है ना, तो t का वैल्यू यहां से a हो जाएगा। यानी जब लिमिट a दे रहे हैं तो x का वैल्यू a दे रहे हैं तो t का वैल्यू b मिल रहा है, और जब x का वैल्यू b दे रहे हैं तो t का वैल्यू a मिल रहा है, है ना। तो अब देखिए क्या हो जाएगा आपका जो इंटीग्रेशन है, इंटीग्रल जो है आपका यहाँ पे ए टू बी था ना, तो अभी ये आपका बी टू ए हो जाएगा। एफ उसको टी माने हैं, a plus B minus x को टी माने हैं, टी हो गया, और डी एक्स के जगह पे माइनस डी टी, है ना। फिर देखिए यहां से बी टू ए है लिमिट, है ना, अब इसको हम चेंज कर देते हैं, ए टू बी कर देते हैं, तो माइनस साइन आएगा, और माइनस आएगा आएगा तो क्या हो जाएगा आपका प्लस हो जाएगा, और ये एफ टी डी टी, है ना। अब देखिए a to B F T D T जो है वो बराबर होगा a to B F x d x के। कौन सा प्रॉपर्टी, फर्स्ट प्रॉपर्टी था आपका, है ना, ऐसा भी इसको बोल सकते हैं या नहीं। तो देखिए इसका वैल्यू कितना है, F B minus F A के, ये, ये भी लिख सकते हैं, ये F B minus F A के बराबर होता है ना। या यहां से आप एफ टी कर लीजिए, एक काम कर लीजिए, एक लाइन ही है, क्या हो जाएगा देखिए यहां से ये आपका एफ टी हो जाएगा और ये A to B, upper limit डाल दीजिए तो F B minus F A, है ना, सेम था जो पिछला था आपका, बस यहाँ पे एक बी एक्स्ट्रा आ गया है। तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट ये है, है ना, कि अगर ए से बी आपका एफ एक्स डी एक्स है तो इक्वल होगा a to B F A plus B minus x के, जहां पे एक्स है वहां पे हम लोग करेंगे, याद रखिएगा, है ना। यहां एक्स में, यहां एक्स है ना, इसके जगह पर आपको ये काम करना है। चलिए इस पर एक छोटा सा क्वेश्चन ले लेते हैं। क्या है देखिए आप कि पाई बाई सिक्स से आपका पाई बाई थ्री आपका लिमिट गिवन है और फाइंड करना है d x by one plus root tan x. अब एक काम करते हैं, यहां से देखिए ये आपका पाई बाई सिक्स, सबसे पहले तो आई मान लीजिए इसको, है ना, ये पाई बाई थ्री, अब आ जाइए डी एक्स, है ना, इसको आप one plus root sine by root cos लिख सकते हैं ना, साइन बाई कॉस क्या होता है, टेन होता है, ठीक है। अब देखिए यहां से फिर एलसीएम लीजिए तो ये पाई बाई सिक्स से पाई बाई थ्री, और ये डी एक्स, यहाँ जब एलसीएम लीजिएगा तो ये क्या हो जाएगा, रूट कॉस एक्स और ये आपका root cos x plus root sine x, है ना। ये आपका ऊपर जाएगा, क्या हो जाएगा, ये पाई बाई सिक्स से पाई बाई थ्री और ये आपका रूट कॉस बाई रूट कॉस और प्लस रूट साइन एक्स, है ना। कैसा हो गया ये, अभी अभी जो हम लोग क्वेश्चन देखे थे एग्जैक्टली वैसा ही हो गया ये, है ना। रूट रूट साइन है, यहाँ रूट रूट साइन, ऊपर में रूट साइन है, यहाँ भी क्या आ गया, रूट कॉस आ गया है, है ना। सेम क्वेश्चन है। खैर चलिए हमको प्रॉपर्टी अप्लाई करना है यहाँ पे। अब देखिए अब क्या हो जाएगा यहाँ से, अब यहाँ से हम लोग प्रॉपर्टी अप्लाई करते हैं जो भी हम लोग देखे हैं, है ना। क्या था प्रॉपर्टी कि अगर ए से बी है तो क्या करेंगे, F A plus B minus X होगा। तो चलिए, और वो दोनों बराबर था तो ये आई है तो ये भी क्या हो जाएगा, आई ही हो जाएगा। तो चलिए प्रॉपर्टी अप्लाई कर रहे हैं। ये आपका क्या है, ये तो आपका पाई बाई सिक्स से पाई बाई थ्री ही होगा, और ये रूट के अंदर में देखिए कॉस ये पाई बाई सिक्स और plus pi by three minus x, यानी देख पा रहे हैं कि ये फिर से पाई बाई टू ही हो रहा है आपको, है ना। आ जाइए, यहाँ भी आपका कॉस, ये आपका pi by six plus pi by three minus x हो जाएगा, प्लस फिर इधर में साइन है तो ये sine pi by six plus pi by three minus x, है ना। पाई बाई सिक्स आपका थर्टी हुआ and pi by three sixty हुआ, तो थर्टी या प्लस सिक्सटी नाइन्टी होता है, है ना। तो जब इस दोनों को ऐड कीजिएगा आप पाई बाई सिक्स और प्लस पाई बाई थ्री को, तो ये पाई बाई टू के बराबर हो जाएगा। कैसे हो जाएगा देख लीजिए, एलसीएम सिक्स हो जाएगा और ये पाई और प्लस तीन से डिवाइड कर लीजिए सिक्स को टू टाइम्स, टू पाई से टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा टू पाई, तो ये आपका थ्री पाई बाई सिक्स है ना। थ्री से सिक्स कैंसिल होगा तो पाई बाई टू आपको मिल जाएगा, बस, ठीक है। तो चलिए, तो ये क्या हो जाएगा आपका, देखिए, हाँ इसको आप इक्वेशन यहाँ जो आया है इसको इक्वेशन वन मान के रखिए, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, ये पाई बाई सिक्स से पाई बाई थ्री है। अब देखिए ये आपका पाई बाई टू होने वाला है, है ना। तो ये pi by two minus x, cos pi by two minus x क्या हो जाएगा, ये आपका साइन हो जाएगा, साइन एक्स बाई यहाँ भी साइन हो जाएगा और ये आपका कॉस हो जाएगा, ठीक है। और इसको इक्वेशन टू मान लीजिए।
इक्वेशन टू मान लीजिए। फिर वही काम करना है, इसको और इसको ऐड कर लीजिए, है ना, इक्वेशन वन प्लस टू, तो ये आपका टू आई हो जाएगा और इधर पाई बाई सिक्स से आपका ये पाई बाई थ्री, है ना, क्या हो जाएगा देखिए ये यहाँ रूट कॉस ऊपर में हम लिख देते हैं, यहाँ पर ऊपर में आपका क्या आ जाएगा रूट कॉस और प्लस, है ना। देखिए दोनों को ऐड कीजिएगा तो एलसीएम दोनों, सबसे पहले एलसीएम लिख दीजिए। एलसीएम क्या हो जाएगा आपका, देखिए रूट साइन प्लस, ये आपका रूट साइन या रूट कॉस भी लिख सकते हैं, पहले प्लस में है कोई टेंशन नहीं है, ठीक है ना, root sine plus root cos, ठीक है, दोनों का एलसीएम सेम हो जाएगा तो ऊपर में root cos plus root sine हो जाएगा और ये डीएक्स क्या हो जाएगा यहां से देखिए ये आपका कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना, कैंसिल हो गया तो क्या बचा आपके पास देखिए यहाँ पे two I is equal to, फिर यहाँ डी एक्स बच रहा है, है ना, ये पाई बाई सिक्स से पाई बाई थ्री और ये डी एक्स, डी एक्स का इंटीग्रेशन एक्स हो जाएगा और ये पाई बाई सिक्स से pi by three, upper limit डालिए तो ये पाई बाई थ्री और minus pi by six, pi by three मतलब सिक्सटी डिग्री और माइनस पाई बाई सिक्स मतलब थर्टी डिग्री, तो सिक्सटी में से थर्टी जाएगा तो क्या बच जाएगा आपके पास, पाई बाई सिक्स ही बचेगा। चलिए इधर लिख देते हैं, वहां पर स्पेस कम है, है ना, देखिए यानी two I is equal to आपके पास पाई बाई सिक्स ही बचेगा। एलसीएम लेके कर लीजिएगा, pi by three minus pi by six जो होगा वो पाई बाई सिक्स ही बचेगा। तो देखिए फाइनली यहाँ से जो आपका आई का वैल्यू हो जाएगा वो पाई बाई ट्वेल्व हो जाएगा, है ना। आसान क्वेश्चन है, बस क्या है आपका जो प्रॉपर्टीज मालूम होना चाहिए और कैसे इसको कहाँ इंप्लीमेंट करना है ये मालूम होना चाहिए, ठीक है ना। याद रखिएगा यहाँ क्या था, ए टू बी था, क्या था ए टू बी, इससे पहले वाला क्या था जीरो टू ए, है ना, ये चीज याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं अगला प्रॉपर्टी क्या है आपका कि a to b f x d x, ये a to c f x d x और फिर सी टू बी, है ना। कंडीशन क्या है आपका, ये जो सी जो है वो ए और बी के बीच में होना चाहिए, ठीक है ना। यानी कहने का मतलब कि आपके पास ए टू बी गिवन है, लिमिट आपका ए टू बी। अब ऐसा हुआ जो फंक्शन है, है ना, ये ऐसा है कि ये बीच में एक पॉइंट ए और बी के बीच में हमको एक पॉइंट दे के जाता है, है ना। देख भी रहे हैं सी जो है वो ए और बी के बीच में होना चाहिए, है ना। तो इसमें करना क्या है आपको कि अगर ए टू बी आपका लिमिट गिवन है, अगर ऐसा होता है कि बीच में एक पॉइंट आपको मिल जाता है, है ना, तो क्या करेंगे, पहले हम ए से सी जाएंगे और फिर सी से बी चले जाएंगे।
है ना, ए टू सी जाएँगे और फिर सी से बी। बात समझ में आ रहा है? अब आ जाइए, सपोज तो ये इसके लिए हो गया। अगर सपोज यहाँ पर तो हम एक ही पॉइंट की बात की है, अगर ए टू बी में, है ना, अगर ए टू बी के बीच में बहुत सारा पॉइंट हमको मिल जाता है, है ना, ये C one, C two, C three, है ना, जितना भी पॉइंट मिल जाए, बस कुछ नहीं करना है, जो भी मिलता है सबसे मिलते चलेंगे। A to C, C one, फिर सी वन से सी टू, फिर सी वन से सी टू से सी थ्री और फिर सी थ्री से बी। एन पॉइंट्स भी मिलता है तो हम लोग एन पॉइंट्स तक सबसे मिलते चलेंगे, है ना। तो चलिए देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा। तो अब जो है ये आपका integration A to B F x D x, अब इसको हम लोग ऐसा लिखेंगे जैसे यहाँ लिखे ना, ए टू बी जब हम चले बीच में सी मिला तो ए टू सी और फिर सी टू बी, वही काम यहाँ भी कर लेंगे कि ए से सी वन और ये जो आपका फंक्शन है प्लस फिर अब कहाँ से, अब सी वन से सी टू, सी वन से सी टू और ये फिर एफ एक्स डी एक्स, फिर सी टू से सी थ्री, सी टू से C three, F x D x plus फिर आपका सी थ्री से बी और ये एफ एक्स डी एक्स, है ना। जो मिला राह में सबको दोस्त बनाते चले, है ना, वही काम करना है यहाँ पे। अगर ए टू बी में ए से बी हम जा रहे हैं, है ना, यहां से चले थे और यहां मेरा डेस्टिनेशन है, अगर बीच में कुछ मिल जा रहा है तो सबसे मिलते चलेंगे, रुकते चलेंगे, बस यही है, आसान सा प्रॉपर्टी है, समझ लीजिए। अगर बीच में आपको एन पॉइंट्स मिलता है तो हम लोग एन टाइम्स रुकेंगे, है ना, मगर फाइनली पहुंचना कहाँ है, ए टू बी। देखिए यहाँ ए से, ए से शुरू, बी पे खत्म, है ना, बीच में जो मिला लेते चले, ठीक है। चलिए इस पे एक छोटा सा क्वेश्चन देख लेते हैं। हाँ, अब देखिए यहाँ क्या है, माइनस फाइव टू फाइव, यानी अभी जो आपको लिमिट गिवन है वो माइनस फाइव टू फाइव है और ये mod x plus two given है, है ना। तो एक काम करते हैं, ये जो मोड के अंदर जो मटेरियल है आपका एक्स प्लस टू है ना, इसको हम जीरो के बराबर करते हैं। तो यहाँ से एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, माइनस टू, है ना। ये मोड ऐसे इस नेचर का है, है ना, कि इसका, इसको चेक करना पड़ता है कि तू कहाँ पे पॉजिटिव होगा और कहाँ पे नेगेटिव होगा। तो याद रखिएगा, है ना, कि ये जो मॉड एक्स होता है, है ना, एब्सोल्यूट वैल्यू फंक्शन भी बोलते हैं इसको, ये जो होता है आपका ये पॉजिटिव होगा। ये जो x है मॉड x है ना, इसका वैल्यू पॉजिटिव होगा कब, जब ये पॉजिटिव होगा, है ना, यानी जीरो से बड़ा होगा। और इसका वैल्यू जो होगा ये निगेटिव होगा कब, जब ये निगेटिव होगा। सिंपल सी बात है, मॉड का जो है ना कैरेक्टर है कि वो पॉजिटिव होगा कब, जब उसके अंदर का जो x है वो पॉजिटिव हो। पॉजिटिव होगा तो पॉजिटिव, नेगेटिव होगा तो नेगेटिव, सिंपल सी बात है। अगर x negative है, जीरो से छोटा है तो वो निगेटिव, x अगर जीरो से बड़ा है तो वो पॉजिटिव, सिंपल है ना। अब आ जाइए, तो देखिए यहाँ क्या हुआ, हमको जाना था माइनस पाँच से पाँच में, है ना, बीच में एक पॉइंट हमको मिल गया कितना, माइनस टू। तो कहाँ से कहाँ जाएंगे हम लोग, तो देखिए अब क्या होगा, हम लोग माइनस फाइव से माइनस टू जाएंगे और फिर माइनस टू से फाइव, है ना। अब देखिए ये क्या है आपका मॉड एक्स प्लस टू है। पहले ये भी चेक करना पड़ेगा आपका कि कहाँ पे पॉजिटिव और कहाँ पे निगेटिव। अब आ जाइए एक्स प्लस टू, ये आपका दिख ही रहा है, ये कैसा जोन है आपका, निगेटिव है ना, और इधर माइनस टू से इधर पॉजिटिव है। मगर एक बार चेक कर लेते हैं, देखिए क्या है इसमें माइनस फाइव और माइनस टू के बीच में एक पॉइंट आप ले लीजिए, चलिए माइनस थ्री लेते हैं। जैसे ही माइनस थ्री यहाँ आप रखते हैं, है ना, तो minus three plus two minus one, है ना, ये आपका निगेटिव हो जाएगा और ये पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है, बस हो गया। तो करना क्या है आपको, आपको माइनस फाइव से माइनस टू जाएंगे और ये निगेटिव है तो माइनस ये एक्स प्लस टू ओपन होगा, निगेटिव है तो निगेटिव ओपन होगा, ठीक है, प्लस फिर आपका ये माइनस टू से फाइव, अब पॉजिटिव है तो वो पॉजिटिव ही होगा, ठीक है। बस अब इसी को आप कैलकुलेट कर लीजिए, देखिए क्या हो जाएगा, माइनस को बाहर कीजिए, x का integration x square by two और टू एक्स का, एक्स का सॉरी टू का टू एक्स हो जाएगा, और ये कहाँ से कहाँ है, माइनस फाइव से माइनस टू, प्लस फिर यहाँ से देख लीजिए x का कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बाई टू और फिर टू एक्स, टू का टू एक्स हो जाएगा और ये माइनस टू टू फाइव। अब इसी को कैलकुलेट कर लीजिए, देखिए क्या हो जाएगा, ये माइनस है ना, अपर लिमिट रखते हैं माइनस टू, तो माइनस टू का स्क्वायर फोर बाई टू, तो फोर बाई टू कितना हो जाएगा आपका, टू हो जाएगा, और माइनस टू रखेंगे तो ये माइनस फोर हो जाएगा, ठीक है। अपर लिमिट डाल दिए। माइनस फाइव रखते हैं, माइनस फाइव का square twenty five by upper limit minus lower limit होता है, है ना। तो यहाँ से हम माइनस करेंगे और ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई टू, है ना। एक्स के जगह पे जब माइनस फाइव आप रखेंगे तो माइनस फाइव का square plus twenty five by two और यहाँ प्लस है तो माइनस टेन हो जाएगा, माइनस टेन। चलिए इधर का हो गया। अब यहाँ आते हैं, यहाँ प्लस है, अब यहाँ पर लिमिट क्या है आपका फाइव है, तो ट्वेंटी फाइव बाई ये आपका ट्वेंटी फाइव बाई टू और प्लस में टेन हो जाएगा, माइनस लोअर लिमिट रखते हैं तो माइनस टू का square four by two, two हो जाएगा और माइनस माइनस आपका two into two minus four हो जाएगा, ये आपका माइनस फोर। बस इसी को आप सिंप्लीफाई कर लीजिए, ये हो जाएगा two minus four minus two है ना, और माइनस ये ट्वेंटी, ये फाइव बाई टू हो जाएगा, ठीक है। फिर आपका ये प्लस है और ये ट्वेंटी और प्लस ट्वेंटी फाइव यानी फोर्टी फाइव बाई टू और प्लस टू है। माइनस कॉमन कर लीजिए, ये प्लस हो जाएगा, यहाँ से एलसीएम आपका टू और ये फोर प्लस फाइव और यहाँ से ये फोर्टी फाइव एलसीएम टू कर लीजिएगा प्लस फोर हो जाएगा, टू इंटू टू फोर हो जाएगा। फिर देखिए सबके एलसीएम डिनोमिनेटर में टू है तो ये नाइन बाई टू यानी नाइन हो जाएगा और ये फोर्टी नाइन, ये आपका फिफ्टी एट बाई टू यानी ट्वेंटी नाइन, है ना। वो तो खैर कैलकुल-, आपका कैलकुलेशन था, है ना। मेन जो इम्पोर्टेंट पॉइंट था आपका यहाँ पे ये था, है ना, ये है ना, ठीक है। क्या करना है, जो भी मोड के अंदर है गिवन है उसको जीरो के बराबर करके हम एक पॉइंट निकाल लेंगे। अब ये माइनस फाइव और माइनस फाइव के बीच में ये टू मिला, तो ये अब हम क्या करेंगे, जो इंटीग्रल फाइंड आउट करेंगे तो वो माइनस टू से टू और फिर आपका यहाँ से माइनस टू से फाइव चले जाएंगे। बस यही था आपका ये प्रॉपर्टी। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है आपका।
हाँ, बोल रहा है माइनस ए टू ए। अब या, यहाँ लिमिट देखिए, माइनस ए से ए, याद रखिएगा। इससे पहले क्या था, जीरो टू ए था, फिर ए टू बी था, तो ए, ए टू बी तो जनरल सा है, मगर जीरो टू ए में क्या किए हम, एफ ए माइनस एक्स किए थे। अब यहाँ क्या है, माइनस ए से ए, तो ये बराबर होता है आपका zero to a f x d x plus f minus x और डी एक्स के, है ना। और ये इसका जो वैल्यू होगा, अब इसको थोड़ा और हम अच्छे से लिख दें, इसका वैल्यू आपका जीरो होगा कब, जब ये जो फंक्शन है, जैसे एफ एक्स है ना यहाँ, ये जो एफ एक्स ध्यान रखिएगा, ये जो एफ एक्स है, अगर एफ एक्स ऑड हो जाता है, एफ एक्स इज ऑड, अगर जो फंक्शन आपको गिवन है अगर वो ऑड फंक्शन हो जाता है तो उसका वैल्यू जीरो हो जाता है, ठीक है। और इसका जो वैल्यू होगा वो two times zero to a और ये एफ एक्स डी एक्स होगा कब, जब ये जो फंक्शन आपको गिवन है एफ एक्स इज इवन, है ना, अगर वो फंक्शन इवन हो जाता है तो। अब बात आ रही है कि ऑड और इवन फंक्शन होता क्या है, ठीक है। तो याद रखिएगा कि माइनस ए से A F x D x, इसका वैल्यू जीरो होगा जब फंक्शन क्या हो, ऑड हो, और उसका value two times zero to a f x d x होगा कब, जब फंक्शन इवन हो। अब आ जाते हैं ये odd function and even function होता क्या है। तो सबसे पहले देख लेते हैं ये आपका ऑड फंक्शन क्या होता है, है ना। अगर सपोज आपको एक फंक्शन एफ एक्स गिवन है, है ना, लिखिए यहाँ पर a function f x is said to be odd, है ना, इफ आप एफ एक्स के जगह पर अगर माइनस एक्स रखते हैं तो ये माइनस एफ एक्स के अगर बराबर हो जाता है तो फंक्शन क्या कहलाएगा, ऑड कहलाएगा, याद रखिएगा, है ना। यानी जो फंक्शन आपको गिवन है एक्स में, उस एक्स के जगह पे आप माइनस एक्स रखिए, अगर माइनस एक्स रखने से वो माइनस एफ एक्स के बराबर हो जाता है तो वो कैसा फंक्शन हो जाएगा, ऑड फंक्शन। तो देखिए एफ माइनस एक्स रखने से माइनस एफ एक्स हो रहा है, है ना। अगर इस एफ एक्स को इधर लेके आ जाते हैं तो ये प्लस एफ एक्स हो जाएगा और ये एफ माइनस एक्स, तो इधर क्या बच जाएगा, जीरो। इधर क्या हुआ, जीरो। एफ एक्स और plus f minus x zero हो जाएगा। तो वही तो हुआ ना, आपके पास जो ये रिजल्ट है एफ एक्स और प्लस एफ माइनस एक्स, है ना, ये अगर जीरो हो गया, कब हुआ, जब फंक्शन मेरा क्या था, ऑड था, है ना। तो याद रखिएगा ऑड फंक्शन किसको बोलते हैं, एक फंक्शन ऑड कहलाएगा कब, जब उस एक उसके उसमें एक्स के जगह पे अगर हम माइनस एक्स रख ले, है ना, तो माइनस एफ एक्स के बराबर हो जाएगा। अब आ जाइए देखते हैं कि इवन फंक्शन किसको बोलते हैं, है ना। इवन फंक्शन देखिए आपका जो फंक्शन है, ए फंक्शन, एफ एन लिख रहे हैं शॉर्ट में, a function f x is said to be even if, अगर हम इसके जगह पर अगर माइनस एक्स रखें तो वापस से एफ एक्स ही मिले, है ना। जैसे इस पर ऑड का एक एग्जाम्पल देख लीजिए, है ना। यहाँ पर एक छोटा सा एग्जाम्पल लेके चलते हैं कि जैसे मान लीजिए एफ एक्स है इज इक्वल टू यहाँ से एक्स क्यू और प्लस साइन एक्स है, है ना, x cube plus sine x है। अब हम इस, हमको इसको चेक करना है कि ये कैसा फंक्शन है। तो देखिए यहाँ से हम x के जगह पर माइनस एक्स लेके चलते हैं, है ना, x के जगह पे माइनस एक्स रखते हैं। तो f माइनस एक्स आप रखिए तो क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ से एक्स क्यू है तो माइनस एक्स क्यू और प्लस साइन, अरे यार ये आपका एफ एक्स है, कट कर लेना, ये जो कटिंग वाला हुआ ना इधर से उधर, ठीक है। तो देखिए क्या हो जाएगा, हम x के जगह पे यहाँ से माइनस एक्स रखते हैं, तो माइनस एक्स रखिएगा तो क्या है, एक्स क्यू है, तो ये माइनस एक्स क्यू और plus sine minus x, minus पे क्यू है, पावर ऑड है, क्या हो जाएगा ये माइनस एक्स क्यू हो जाएगा, और साइन माइनस एक्स है ना, माइनस साइन एक्स के बराबर होता है, माइनस साइन एक्स। यहां से आप माइनस कॉमन कीजिए, ये एक्स क्यू और प्लस साइन एक्स, तो ये माइनस, अब देखिए ये आपका एक्स क्यू और प्लस साइन एक्स है, वो कितना के बराबर है, एफ एक्स के बराबर है, है ना। तो ये जो फंक्शन आपको यहां लिखा दिख रहा है x cube plus sine x, ये कैसा फंक्शन हुआ, ऑड हुआ। ये क्या हो जाएगा आपका ऑड फंक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो आप समझ गए ऑड को कैसे चेक करेंगे। इवन फंक्शन, इवन फंक्शन क्या है, अगर माइनस एक्स रखने से वो प्लस एफ एक्स दे दे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, देखिए यहां से इस पर भी एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं। आ, हाँ, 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 चलिए यहीं पर लिखते हैं, यहाँ लिखते हैं इसका एग्जाम्पल जो है, पहले एग्जाम्पल यहाँ पर लिख लेते हैं। चलिए कि अगर आपके पास एफ एक्स है, इस तरह से दे रहा है कि एक्स स्क्वायर और प्लस कॉस एक्स है, है ना, इसको हमको चेक करना है कि कैसा फंक्शन है ये। तो माइनस एक्स रखिए यहाँ पे, यहाँ पर जब हम माइनस एक्स रखेंगे, एफ माइनस एक्स, आप लोग इधर ही कंटिन्यू कीजिएगा, मेरे पास जगह नहीं है इसलिए हम यहाँ पर लिख रहे हैं, ठीक है ना। माइनस एक्स रखेंगे तो ये माइनस एक्स का स्क्वायर प्लस कॉस माइनस एक्स, है ना, माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा तो एक्स स्क्वायर और cos minus x plus cos x होता है। तो वापस से आप देख रहे हैं ये किसके माइनस एक्स रखने पर भी ये एफ एक्स के बराबर हो रहा है, है ना, माइनस एक्स रखने पर भी ये एफ एक्स के ही बराबर है। तो इस तरह से ये जो एफ एक्स है ये आपका कैसा फंक्शन हो गया, इवन फंक्शन। अब देखिए यहाँ से जब माइनस एक्स रखने से ये एफ एक्स ही हो रहा है ना, आ जाइए यहाँ, यानी ये जो एफ माइनस एक्स है इसके जगह पर अगर हम एफ एक्स रख दें तो एफ एक्स और plus f x two f x, यही टू बाहर निकल जाएगा आपका और zero to a f x d x. तो याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है आपका, क्या है कि जी, माई, यहाँ देखना क्या है, minus a to a plus a, minus one से प्लस वन, माइनस टू से plus two, minus pi by two से प्लस पाई बाई टू, ऐसा अगर गिवन है तो जो फंक्शन है वहां पर देखिए कि क्या है वो, है ना। तो सबसे पहला क्या होगा, उसका वैल्यू जीरो होगा, है ना, जो इंटीग्रल आपको फाइंड आउट करना है उसका वैल्यू जीरो होगा। कब, जब वो फंक्शन ऑड हो। कैसा फंक्शन हो, ऑड हो। और ऑड को कैसे चेक करते हैं हम लोग कि जो फंक्शन गिवन है उसमें आप माइनस एक्स रखिए, अगर माइनस एक्स रखने से वो माइनस ऑफ एफ एक्स मिल जाए तो वो फंक्शन आपका ऑड हो जाएगा। अच्छा, इसको इधर कीजिएगा प्लस, यानी उसका वैल्यू जीरो हो जाएगा। इसीलिए जब फंक्शन ऑड होता है तो उसका वैल्यू जीरो होगा। अगर माइनस एक्स रखने से प्लस एक्स आता है, माइनस एक्स रखने से, एफ एक्स में माइनस एक्स रखने से, तो अगर प्लस एफ एक्स मिलता है जो कि यहाँ हुआ है ना, तो कैसा फंक्शन कहलाएगा, इवन फंक्शन कहलाएगा। और जैसे ही ये दोनों बराबर होगा आप यहाँ रखिएगा तो ये रिजल्ट देके जाएगा two times zero to a f x d x, है ना। याद रखिएगा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, है ना। अब आ जाइए इस पर एक बेसिक सा क्वेश्चन देख लेते हैं। हम्म, आपको इवेलुएट करना है। यहाँ से देखिए लिमिट देखिए यहाँ पे क्या है, माइनस वन से वन है, तो क्या है x cube plus five x और प्लस साइन एक्स। अभी अभी हम देखें x cube plus sine x देखे ही थे, है ना, और यहाँ एक्स है यानी इसका वैल्यू जीरो होने वाला है। तो कैसे बनाएंगे इसको देख लीजिए। एफ एक्स जो गिवन है आपका क्या है, x cube plus five x और प्लस साइन एक्स। हमको चेक करना है, अभी हमको नहीं मालूम है कि ये कैसा फंक्शन है, तो एक्स के जगह पे आप माइनस एक्स रखिए, उसके बाद चेक कीजिए। तो ये minus x cube plus five into minus x और प्लस साइन माइनस एक्स। याद रखिएगा ये जो साइन माइनस एक्स होता है ये आपका माइनस साइन एक्स होता है, माइनस और कॉस माइनस एक्स जो होता है, ये माइनस एक्स जो एंगल है ये फोर्थ क्वाड्रेंट का चीज है, है ना, और फोर्थ में सिर्फ कॉस पॉजिटिव होता है, है ना, कॉस और सेक, बाकी अदर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज जो हैं वो निगेटिव होते हैं, याद रखिएगा इस बात को, है ना। तो देखिए माइनस पे पावर क्यूब है, है ना, तीन है, तो ये क्या हो जाएगा आपका माइनस एक्स क्यूब, फिर ये minus five x and sine minus x जो माइनस साइन एक्स होता है, यानी यहाँ से आपका माइनस कॉमन आ जाएगा, ये x cube plus five x और प्लस साइन एक्स, जो कि कितना के बराबर है, ये x cube plus five x और प्लस साइन एक्स आपके एफ एक्स के बराबर है। यानी एफ माइनस एक्स रखने से ये माइनस एफ एक्स आया, तो क्या पता चला आपका जो एफ एक्स है वो क्या है, ऑड है। जब एफ एक्स ऑड है, लो ऑड जीरो, बात खत्म। हम्म, next question, minus pi by two plus pi by two, फिर इसको भी चेक कर लेते हैं, है ना। अभी हमको नहीं मालूम है कि ये साइन स्क्वायर कैसा फंक्शन है, करते हैं, क्या करोगे पता करने के लिए, जहां x है उसको माइनस एक्स है ना, तो ये आपका हो जाएगा साइन स्क्वायर माइनस एक्स। अभी अभी पीछे देखे कि क्या हो जाता है, ये माइनस साइन एक्स हो जाता है, है ना, और इस पर क्या है, स्क्वायर है, माइनस का स्क्वायर वापस से प्लस हो जाएगा, यानी साइन स्क्वायर एक्स हो जाएगा, है ना। माइनस एक्स रखने पर भी ये प्लस ही हो रहा है, क्या पता चला यहां से ये मेरा एफ एक्स जो है वो कैसा फंक्शन है, इवन फंक्शन है, है ना। तो एफ एक्स जब मेरा इवन हो जाता है तब क्या करना है, है ना, तब जो ये होगा आपका, ये माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू और ये आपका साइन स्क्वायर एक्स जो है, है ना, साइन स्क्वायर एक्स और डी एक्स ये कितना के बराबर हो जाएगा, जीरो से पाई बाई टू, है ना, माइनस ए से प्लस ए रहता है। अगर वो फंक्शन इवन है तो वो two times zero to a f x and d x होता है, तो ये भी आपका जीरो से पाई बाई टू और ये sine square x d x है ना, और टू यहाँ लिख दीजिए, है ना। और अभी अभी, अ, थर्ड प्रॉपर्टी के बाद हम एक क्वेश्चन लिए थे कॉस स्क्वायर एक्स, है ना, जीरो से pi by two cos square x या फिर जीरो से pi by two sine square x, अगर ऐसा हो तो इसका जो वैल्यू होता है आपका, है ना, ये जो आपका है, है ना, इसका जो वैल्यू हो जाएगा वो पाई बाई फोर के बराबर होता है, तो ये आपका पाई बाई टू रिजल्ट देके जाएगा, ठीक है ना। अभी सिर्फ हम लोग यहाँ पे प्रॉपर्टी समझ रहे हैं, तो इसलिए सब पर एक छोटा-छोटा क्वेश्चन लेके चल रहे हैं। जब क्वेश्चंस करेंगे तो डिटेल में करेंगे। अगर आपको करना भी हो तो यहाँ से ऐसा कर सकते हैं, आप इसको ट्रांसफॉर्म भी कर सकते हैं, one minus cos two x by two और ये डी एक्स और ये जीरो से पाई बाई टू। अब जैसे इंटीग्रेशन करते हैं, करके लोअर और अपर लिमिट डालिए, उसका वैल्यू फाइंड आउट कीजिए, है ना। या अगर मालूम है आपको कि जीरो से pi by two sine square x d x का रिजल्ट क्या होता है, पाई बाई फोर, है ना, कॉस स्क्वायर हो पाई बाई फोर, है ना, तो और आसान है, है ना। चलिए अब नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं क्या है अगला प्रॉपर्टी आपका। ये जो प्रॉपर्टी है इसमें zero to two a f x d x ये बराबर होगा zero to a f x d x plus zero to a f two a minus x d x के, है ना। अब आ जाइए, तो इसका जो वैल्यू होगा, इसका जो वैल्यू हो जाएगा ये आपका होगा जीरो, कब, जब f two a minus x ये एफ एक्स के बराबर हो जाता है, है ना। अगर माइनस एफ एक्स के, है ना, माइनस एफ एक्स के बराबर हो जाता है तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। याद रखिएगा ये माइनस ऑफ एफ एक्स के बराबर है और इसका value two times zero to a f x और डी एक्स के बराबर हो जाएगा। कब, जब आप यहां से f two a minus x रखने पे ये एफ एक्स मिल जाए, है ना। अब देखते हैं वो कैसे होता है, ठीक है। बस एक बार जान जाइए कि f two a minus x अगर वो बराबर होता है माइनस एफ एक्स के तो उसका वैल्यू जीरो, यानी जस्ट लाइक ऑड फंक्शन हो गया, है ना। और इसका value two time zero to a f x d x होगा कब, जब two a minus x f x के बराबर हो जाएगा, यानी इवन की तरह। अब देखते हैं इसको, इसका प्रूफ देखते हैं कि कैसे होता है। चलिए अभी देखिए आपके पास जो गिवन है कि two to a zero to a f x और डी एक्स है, इसको आप ऐसा लिख सकते हैं zero to a f x d x और plus a to two a F x d x, ऐसा लिख सकते हैं, है ना। एक प्रॉपर्टी हम लोग देखे थे कि अगर ए टू बी आपका लिमिट गिवन है और बीच में अगर एक पॉइंट सी मिल जाता था तो हम लोग क्या करते थे, ए टू सी और फिर सी टू बी जाते थे। तो ऐसा ही देखिए आपके पास जीरो टू टू ए है और जीरो और टू ए के बीच में ए तो होगा ही, है ना। तो जब अगर ऐसा होगा तो हम लोग ए से जीरो से ए जाएँगे और फिर ए से टू ए जाएँगे, है ना। अब आ जाइए, एक काम करते हैं, यहां से इसको हम लोग I one मान लेते हैं और इसको आई टू मान लेते हैं, ठीक है ना। तो I one को छोड़िए, आई टू को देखते हैं, यहाँ ए टू टू ए है, इसी के साथ डील करते हैं, देखते हैं ये क्या होता है। अभी देखिए आई टू, आई टू क्या है, ए टू टू ए है और ये एफ एक्स डी एक्स है, है ना। अब एक काम करते हैं, यहाँ से हम पुट कर लेते हैं, ये जो x है, x के जगह पर आप पुट कर लीजिए टू ए माइनस टी, है ना। पुट करके देखते हैं क्या होता है। तो यहां से dx by d t, x t में है तो t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, या फिर हाँ ठीक है, तो यहां से ये आपका माइनस वन हो जाएगा। अभी देखिए यहाँ dx है तो dx को रिप्लेस करना है तो dx is equal to minus d t हो जाएगा, ठीक है। अब आ जाइए, जब आपका x का वैल्यू देखिए a to to ए है ना, तो जब x का वैल्यू आपका a होगा, है ना, तो देखिए यहां से x का वैल्यू a होगा तो a यहां रखिएगा, तो t का वैल्यू कितना, हाँ एक चीज और यहां से एक चीज ये भी लिख ही लीजिए कि x is equal to two a minus t है, तो यहां से t is equal to कितना हो जाएगा, two a minus x. t को इधर कीजिए और x को इधर, तो t का जो वैल्यू होगा वो टू ए माइनस एक्स होगा। तो देखिए क्या हो जाएगा फिर कि जब x का वैल्यू a है तो t का वैल्यू यहां से कितना हो जाएगा, a हो जाएगा, याद रखिएगा, है ना, a mi two a minus a. उसके बाद जब x का वैल्यू टू ए होगा तब क्या होगा, देखिए यहां से t, यहां देखिए t, x का वैल्यू टू ए, तो two a minus two a कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, है ना। अब देखिए क्या हो जाएगा फिर इंटीग्रेशन, देखिए जब a रखे तो t का वैल्यू a मिला, टू ए रखे तो जीरो मिला, है ना। अब आ जाइए, और उसके बाद इधर जो आपका फंक्शन है f, है ना, x के जगह पे क्या रखे हैं, two a minus t, two a minus t, और dx के जगह पे क्या मिला, माइनस डी टी, तो माइनस आप यहाँ पे लगा लीजिए, है ना, माइनस यहाँ लगा लीजिए, हो गया। अब एक काम करते हैं, देखिए यहाँ से ये आपका, हाँ ठीक है, देखिए जब आप ए रखे थे तो क्या मिला था, टी का वैल्यू ए, जब टू ए रखे तो जीरो मिला। एफ एक्स के जगह पर टू ए माइनस टी जो हम लोग माने थे, और डी एक्स के जगह पे माइनस डी टी, तो माइनस यहाँ लिख दिए। ठीक है, अब आ जाइए, एक प्रॉपर्टी आपको मालूम है कि जब लिमिट जब हम चेंज करते हैं, यानी अपर लिमिट और लोअर लिमिट को जब हम चेंज करेंगे तो माइनस साइन आएगा। तो देखिए हम चेंज करते हैं यहाँ से, अभी ए टू जीरो है, हम इसको जीरो टू ए करते हैं तो माइनस आएगा तो ये प्लस हो जाएगा, और ये एफ ये कितना हो जाएगा टू ए माइनस टी और ये डी टी। फिर ये कौन सा प्रॉपर्टी था, सेकेंड प्रॉपर्टी था, स्टार्टिंग में जब हम बता रहे थे तो ये सेकेंड था। अब फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या था कि A to B F x D x आपका बराबर होता है A to B F T D T के, सिर्फ वेरिएबल अगर चेंज करें तभी भी वैल्यू सेम होता है इंटीग्रल का। ठीक है, अब देखिए यहां से, यानी ये ए जीरो टू ए और वापस से हम इसको ऐसा लिख सकते हैं टू ए माइनस एक्स, है ना, और ये डी एक्स क्या कर रहे हैं, सिर्फ वेरिएबल चेंज कर रहे हैं यहाँ पर, टी डी टी है तो एक्स और डी एक्स, तो ये दोनों भी क्या होगा, बराबर ही होगा, याद रखिएगा, है ना। अब चलिए, अब जब ये कर लिए, अब आते हैं यहां से, है ना, इस पोजीशन पे। ठीक है, अभी इसको हटा लेते हैं, इसका काम हो चुका है। देखिए क्या हो जाएगा यहां से, ये आप इसको ऐसा लिख सकते हैं, देखिए कि ये जीरो टू ए और ये एफ एक्स और ये डी एक्स और I one और आई टू जो आया, यही ना आपका आई टू था, है ना। आई टू क्या आया, जीरो टू ए, फिर इसका भी लिमिट जो है वो जीरो टू ए और F two A minus x और डी एक्स के बराबर आया। ठीक है, अब इसको वापस से हम ऐसा लिख सकते हैं एक सिंगल इंटीग्रेशन साइन के साथ, क्या, एफ एक्स और plus F two A minus x और ये डी एक्स। ठीक है, अब आ जाइए, अब जब यहां तक समझ चुके हैं तो अब आते हैं इसके रिजल्ट पे, है ना, कि जब जीरो कब होगा और फिर two times zero to A F x D x कब होगा। अब देखिए यहां से कि अगर एफ, ये जो F two A minus x है, ये अगर माइनस एफ एक्स के बराबर आता है तब देखिए इसका वैल्यू क्या होगा, है ना। यहां से इसका जो वैल्यू हो जाएगा वो जीरो, जीरो टू ए, है ना, और देखिए यहाँ क्या है, एफ एक्स है, ये एफ एक्स और plus two A minus x कितना के बराबर है, माइनस एफ एक्स के, और ये डी एक्स डाल दीजिए। देखिए ये और ये कैंसिल हो जाएगा, रिजल्ट क्या आ जाएगा, जीरो। बात समझ में आई कि अगर इस तरह से कि जीरो से two a f x d x given है तो अगर टू ए माइनस एक्स अगर माइनस एफ एक्स के बराबर होता है तो उसका वैल्यू जीरो हो, जीरो होता है ना, स्टार्टिंग में ही लिख दिए थे। अब आ जाइए कि अगर कि f two a minus x ये बराबर होता है एफ एक्स के, तब क्या हो जाएगा, देखिए यहां से देख लेते हैं, zero to a, zero to a. अब देखिए एफ एक्स है ना और प्लस फिर देखिए f two a minus x है ना, f two a minus x किसके बराबर है, एफ एक्स के। तो देखिए f x plus f x क्या हो जाएगा, टू टाइम्स, तो टू को बाहर कर लीजिए, जीरो टू ए और ये एफ एक्स डी एक्स के, है ना। तो इस तरह से जो रिजल्ट था वो प्रूफ हुआ। बस याद ये इसमें यही ध्यान रखना है, क्या है कि मेरा लिमिट अगर जीरो से टू हो, टू ए होता है एफ एक्स डी एक्स, है ना, तो ये इतना के बराबर होता है और ये कितना के बराबर होता है, जीरो के, कब, जब f two a minus x minus f x के बराबर हो और उसका value two times zero to a f x d x के बराबर होता है, कब, जब f two a minus x f x के बराबर हो, है ना। इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, देख लीजिए एक बार किस तरह से प्रूफ किए हैं इसको, है ना। अब चलिए इस पर कुछ एग्जाम्पल से समझ लेते हैं इसको, ठीक है ना। देखिए पहला जो दे रहा है आपका ए नंबर कि क्या है, ये आपका जीरो टू पाई है और ये sine four x d x है, यानी अभी जो यहाँ पर टू ए के जगह पे यही है, है ना, पाई है ना, ये किसके जगह पे है आपका टू ए के जगह पर, नीचे तो जीरो है ही, है ना। तो देखिए सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं कि ये आपका एफ एक्स जो है वो क्या है, साइन फोर एक्स है। तो हम क्या करेंगे, f two a minus x, यानी यहां से अभी हमको चेक करना है पाई माइनस एक्स, और ये क्या हो जाएगा साइन फोर और ये पाई माइनस एक्स, है ना। अब साइन पाई माइनस एक्स यानी one eighty minus x, second quadrant में जाता है ये, और सेकेंड में साइन क्या होता है, पॉजिटिव ही होता है, अगर निगेटिव भी होता तो पावर फोर था इसका, ठीक है ना, पॉजिटिव बना देता है इसको, है ना, यानी साइन फोर और पाई माइनस एक्स है, ठीक है ना। तो यानी कहने का मतलब ये एफ एक्स के बराबर हो गया, यानी एफ पाई माइनस एक्स यानी f two a minus x f x के बराबर हो रहा है। तो कहने का मतलब यहां से जो आपका जीरो से पाई और sine four x d x है, ये कितना के बराबर हो जाएगा, टू टाइम्स जीरो से ए, जीरो टू ए, याद रखिएगा, यानी यहां टू ए है तो ए होता है मतलब हाफ हो जाता है, क्या हो जाता है, हाफ, याद रखिएगा। यहां जीरो से पाई है तो जब टू टाइम्स करेंगे तो जीरो से हाफ कर देंगे, यानी पाई बाई टू हो जाएगा, है ना। इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, याद रखिएगा। जब हम क्वेश्चन करेंगे इस पर तो इसको जब यूज करेंगे तो तब इसका इंपॉर्टेंस आपको मालूम पड़ेगा, है ना। तो ये क्या हो जाएगा यहाँ से साइन फोर एक्स और डी एक्स, उसके बाद जैसे साइन फोर का निकालते हैं निकाल लेंगे, है ना। अभी हमको आपको प्रॉपर्टी समझाना है कि किस तरह से हम इसको यूज करेंगे। बात समझ में आई, है ना। बस याद रखिएगा क्या होता है प्रॉपर्टी, देख लीजिए कि अगर जीरो से टू ए है और एफ एक्स डी एक्स है तो ये two times zero to a f x d x के बराबर हो जाता है। कब? जब f two a minus x f x के बराबर हो जाता है। तो यही बात तो यही है ना, जीरो से कितना पाई है, तो देखिए यहाँ टू ए है तो यहाँ ए हो रहा है, मतलब हाफ हो रहा है। क्या हो रहा है ये? हाफ हो रहा है। तो यहाँ पाई है तो यहाँ पाई बाई टू हो जाएगा, ठीक है। अब आते हैं ये कॉस क्यूब पे, वो देखने से ही क्या लग रहा है, ऑड फंक्शन लग रहा है, ऑड टाइप का, ठीक है ना। चलिए तो एक काम करते हैं, यहाँ से ऐसा करते हैं, इसको साफ ही कर दीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ से अभी एफ एक्स क्या है आपका, कॉस क्यूब एक्स है। क्या है? कॉस क्यूब एक्स है, ये भी जीरो से पाई है, है ना। अब एक यहाँ पर हम चेक करेंगे क्या पाई माइनस एक्स, तो ये क्या हो जाएगा, यानी अभी हम two a minus x check कर रहे हैं, है ना, पाई माइनस एक्स। अब आ जाइए cos 180 minus theta, cos 180 minus x जो होता है वो सेकेंड क्वाड्रेंट का है, है ना, सेकेंड में जाता है वो, और सेकेंड में कॉस क्या होता है, निगेटिव होता है। कॉस जो है वो सिर्फ आपके फर्स्ट एंड फोर्थ में ही पॉजिटिव होता है, बाकी सेकेंड एंड थर्ड में वो निगेटिव होता है। तो यहाँ से ये माइनस कॉस आएगा और पावर कितना है, क्यूब है, और सपोर्ट कर देगा वो, माइनस ही रहो, है ना, कॉस क्यूब और ये पाई माइनस एक्स, यानी ये माइनस और सॉरी कॉस एक्स होगा, पाई माइनस एक्स नहीं, ठीक है, यानी माइनस ऑफ एफ एक्स, यानी ये एफ पाई माइनस एक्स रखने से क्या हो गया, ये माइनस एफ एक्स। तो जैसे ही माइनस एफ एक्स हुआ इसका वैल्यू जीरो। क्यों? आपको बताए थे कि अगर जीरो से टू ए है ना, अभी अभी बताए हैं एफ एक्स डी एक्स, इसका वैल्यू जीरो होगा जब f two a minus x ये माइनस ऑफ एफ एक्स के बराबर हो जाए, है ना।
तो बस ये, ये सब चीज़ को समझ के रखिएगा, है ना। प्रॉपर्टी में क्या है, प्रॉपर्टी, उसके साथ साथ एक हम लोग एग्जाम्पल भी लेके चल रहे हैं ताकि प्रॉपर्टी आपका हंड्रेड परसेंट क्लियर हो, है ना। अगर प्रॉपर्टीज आपका क्लियर है तो क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत ही आसान हो जाएगा आपके लिए, है ना। अच्छे से समझिए, अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा जो भी प्रॉपर्टीज अभी तक बताया गया है, ठीक है। हाँ, तो इस तरह से जो आज जो बेसिक प्रॉपर्टीज था वो कंप्लीट हुआ है ना, जो आपके Class 12 में पढ़ना था। अब नेक्स्ट जो लेक्चर होने वाला है उसमें कुछ हम लोग और इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टीज देखने वाले हैं, है ना। उसके बाद फिर हम लोग इस पर क्वेश्चंस लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से कैसा लगा आज का लेक्चर कमेंट में ज़रूर बताएं और साथ-साथ वीडियो को लाइक जरूर करें, है ना। Thank you.